जो है BJP ने विधायकों को खरीदने के लिए इस्तेमाल किया है, टैक्स पेयर उसमें कहा जा रहा है कि टैक्स पेयर का पैसा इसमें इस्तेमाल किया गया है, उसको लेकर BJP क्या कहेगी?
देखिए, दिल्ली के अंदर मुद्दों को भटकाने के लिए सीरीज ऑफ ड्रामा चलाया जा रहा है। aam aadmi party के दो ही काम हैं, पहले सीरीज ऑफ करप्शन करो, स्वास्थ्य में घोटाला करो, शिक्षा में घोटाला करो, शराब में घोटाला करो, और जब उनके आरोप हों गंभीर, जब उनको एक्सपोज किया जाए, जब उनकी भ्रष्टाचार उजागर हो जाए तो रोने लगो, ड्रामा करने लगो, सीरीज ऑफ ड्रामा करो। ये उनका पुरानी आदत है। लेकिन arvind kejriwal, जनता ये जान चुकी है आपके ड्रामे को, आपके करप्शन को, इसलिए जनता इस झांसे में नहीं आने वाली। ये बताइए कि दिल्ली की जनता की टैक्स की कमाई का पैसा आपने क्यों लुटवाया शराब माफियों को? क्यों आपने कमरे बनाने के नाम पर लूटने का काम किया है? इसका जवाब आपको देना पड़ेगा।
यहाँ पर aam aadmi party और भी आरोप लगा रही है कि हम जो है अच्छे काम कर रहे हैं, लेकिन BJP साजिश के तहत जो है हमें रोकने का काम कर रही है और हमें अच्छे काम नहीं करने दे रही।
देखिए, आप यह अगर अच्छा काम ये समझते हो कि केजरीवाल शराब माफिया को कमीशन बढ़ा दें, ये अच्छा काम है। कमरे बनाए जाने के नाम पर टॉयलेट बनाए जाएं और टॉयलेट बनाए कमरे, उन कमरों में टॉयलेट में बच्चों को पढ़ाया जाए और कमरे में घोटाला किया जाए बनाने के नाम पर, अगर ये अच्छा काम है तो केजरीवाल ये अच्छा काम आपको मुबारक हो। भारतीय जनता पार्टी आपके भ्रष्टाचार के खिलाफ लड़ाई जनता के बीच लड़ेगी जाकर।
आज यहाँ पर भारतीय जनता पार्टी फिर से सड़कों पर उतरी है, यहाँ पर प्रोटेस्ट किया जा रहा है arvind kejriwal के खिलाफ। अभी कितना लंबा चलेगा और क्या मांग है?
देखिए, ये जो दिल्ली सरकार है, इनके जो भ्रष्ट काम निकल के आ रहे हैं धीरे धीरे करके, चाहे वो शराब नीति है, चाहे वो शिक्षा से संबंधित है, चाहे वो ये इन्होंने मोहल्ला क्लिनिक है, हर मामले में इन्होंने बहुत ज़बरदस्त घोटाला किया है। इसका उजागर करने के लिए भारतीय जनता पार्टी सड़क पर रहेगी, लोगों को अवेयर करती रहेगी और दिल्ली को बचाने के लिए भरसक प्रयास करती रहेगी, चाहे कितना भी समय लगे।
यहाँ पर देखिए और भी लोग इस प्रोटेस्ट में शामिल है, आइए उनसे बात करेंगे।
अरे गली गली में शोर है।
आप कह रहे हैं कि Manish Sisodia चोर हैं, लेकिन यहाँ पर Manish Sisodia कह रहे हैं कि मुझे गर्व है, मैंने इतने अच्छे स्कूल बनाए, इतना अच्छा शिक्षा मॉडल पे काम किया, BJP हमारे खिलाफ साजिश रच रही है, इसको लेकर क्या कहेंगे?
नहीं, मेरा विषय तो ये है कि मैंने सोचा से पूछना चाहता हूँ कि वो शिक्षा मॉडल की बात करते हैं, एक बार जाके स्कूलों में तो देखें। वो जो शिक्षा मॉडल की बातें करते हैं, ये वो सरकार है जो दूसरे के क्रेडिट चोरती है, क्रेडिट चोर सरकार है ये। जब कोरोना काल था, ये सरकार घर बैठी हुई थी और भारतीय जनता पार्टी के लोग सड़कों पे थे, लोगों के घरों पे काम कर रहे थे। जब ये नीति खत्म हुई, कोरोना काल खत्म हुआ, तब उन्होंने आबकारी नीति लेके आए और आबकारी नीति में 2.5 का जो परसेंटेज था बढ़ा के माफिया को 12% किया। तो सोचिए कि कहाँ कहाँ से ईमानदार। और ये एक ऐसी सरकार है जो आपस में सर्टिफिकेट ईमानदारी का बांटती है। केजरीवाल Sisodia जी को, Sisodia sanjay singh जी को sanjay singh ji अदर को, आपस में ही ये बांटते हैं और कोई भी काम नहीं करते। कोरोना काल में जो भी हमारे वैक्सीन से लगी वो Modi जी ने दी और ये घर बैठे हुए थे और बाद में सिर्फ होर्डिंग पोस्टर में से क्या वैक्सीन लगी क्या? तो ये वो सरकार जो क्रेडिट चोर सरकार है।
देखिए, ये वो सरकार है जो क्रेडिट चोर सरकार है, इस तरह के आरोप यहाँ पर लगाए जा रहे हैं।
गली गली में शोर है।
इस समय जो है aam aadmi party की तरफ से कहा जा रहा है कि हम भारत देश को दुनिया का नंबर 1 देश बनाने की ओर काम कर रहे हैं।
आप सभी लोग ये जानते हैं कि जितने यहाँ पे भारत में ये नंबर 1 की जो बात कर रहे हैं ना, देश को 70 साल पीछे लेकर के जा रहे हैं। जो हमारे भावी जो बच्चे, जो भावी पीढ़ियाँ हैं, वो खुद इस शराब के और इनकी नीतियों से इतने दुखी हैं कि जिसके बारे में कुछ कहा नहीं जा सकता। ये देश का बेड़ा गर्क करने के लिए हर चीज़ को फ्री फ्री करने के चक्कर में इस चीज़ में ये लगे हुए हैं, जिससे हमारे देश का बेड़ा गर्क करने की ओर अग्रसर हो रहे हैं, ना कि हमारी आने वाली पीढ़ियों को और हमारे साथियों को आगे बढ़ाने के लिए और उनके भविष्य को उज्जवल करने के लिए, इसको प्रोत्साहित करने के लिए आगे बढ़ रहे हैं।
यहाँ पर एक और खबर आ रही है, aam aadmi party का कहना है, arvind kejriwal का कहना है कि असम में हमारी सरकार बनते ही, अब वो असम पहुंच गए हैं, असम में हमारी सरकार बनते ही हम आपको बताएंगे कि शिक्षा मॉडल क्या होता है, हम वहां बताएंगे किस तरह से स्कूल बनाया जाता
हाँ जी, असम में सरकार तो अभी हमारी है, उनकी कहाँ से आ गई?
है। वो कह रहे हैं कि जब हमारी सरकार बनेगी हम आपको बनाएंगे।
जब बनेगी ना, अभी तो नहीं है ना, अभी तो हमारी है ना वहाँ। भाई असम में सरकार अभी हमारी है, दिल्ली संभाली नहीं जा रही, असम भाग रहे हैं पहले ही एडवांस में।
यहाँ पर अगर देखा जाए तो दिल्ली के मुख्यमंत्री arvind kejriwal और जो असम के मुख्यमंत्री हेमंत बिस्वा शर्मा, पिछले 2-3 दिन से उनकी लड़ाई चल रही है ट्विटर पर शिक्षा मॉडल को लेकर। arvind kejriwal कहते हैं मेरा शिक्षा मॉडल बेस्ट है और हेमंत बिस्वा शर्मा उसका रिप्लाई दे रहे हैं। यहाँ पर एक तरफ बात की गई थी कि लंदन पेरिस बनाने की, क्या दिल्ली लंदन पेरिस बना?
नहीं सर, दिल्ली लंदन पेरिस नहीं है, ये थोड़ा सा आईटीओ का एरिया है। तो आप गांव के एरिया में जाएंगे तो वहाँ पर इतने बड़े बड़े गड्ढे हैं कि आप सोच भी नहीं सकते, गाड़ी निकलनी मुश्किल हो जाती है। खास हाँ, पीछे चले जाएं आप, यदि वहाँ गोगा गांव के पास जाएं, नहर का रास्ता है, हरियाणा की तरफ बिल्कुल सड़क बनी हुई है, जबकि दिल्ली की तरफ पूरे के पूरे गड्ढे हैं, लोगों का आना जाना मुहाल है वहाँ पर। तो इसलिए जो है इसको लंदन पेरिस बनाना छोड़िए, इसको दिल्ली को दिल्ली रहने दे kejriwal, यही बहुत है। और जो चोरी का इनका, जिस तरह से ये चोरी की है, जिस तरह से घोटाले कर रहे हैं, दूसरों पर इल्ज़ाम लगाने की बजाय अपने गरेबान में झांक कर देखें तो मुझे मेरा ख्याल kejriwal जी को खुद शर्म आ जाएगी कि वो क्या कर रहे हैं।
यहाँ पर aam aadmi party की तरफ से कहा जा रहा है कि हम इतना अच्छा काम कर रहे हैं, लेकिन BJP हमारे अच्छे काम से जो है हमको रोकना चाहती है। खुद तो BJP कुछ काम करते नहीं और हमें अच्छा काम करने से रोक रही है।
देखिए, जनता को सब पता है वो कैसा अच्छा काम कर रहे हैं। यदि वो अच्छा काम कर रहे होते तो हम यहाँ पर आज ऐसा प्रोटेस्ट करने के लिए नहीं आते। उन्होंने एक शराब को लेकर के वो दिल्ली को एक अंधेरे में झोंकने का काम कर रहे हैं। वहाँ एक्चुअल आप देखोगे ठेकों पर इतना बुरा हाल है, कौन सी शराब वो परोस रहे कुछ नहीं पता, कोई उसका किसी तरह का मेजरमेंट नहीं, कुछ नहीं है उसमें। कौन से उसको कौन से मॉडल पे लेकर के जा रहे हैं केजरीवाल जी सर उसको, दिल्ली को?
देखिए, यहाँ पर दिल्ली को किस मॉडल पे लेकर के जा रहे हैं, इस तरह की बातें इस बीच उठ रही हैं। यहाँ पर इस बीच एक खबर और भी आई थी, एक रिपोर्ट आई थी, उसके मुताबिक जो पुरानी शराब नीति थी उससे सरकार को, अगर कोई 550 रुपये की बॉटल है उससे सरकार को 330 रुपये आ जा रहा था। नई शराब नीति आते ही उससे सरकार को जो है 9 रुपये जा रहे हैं, लेकिन जो इसके व्यापारी हैं उनको 365 रुपये जा रहे हैं। तो इसको लेकर आप क्या कहेंगे?
देखिए, केजरीवाल सरकार की मिली भगत है, सारा कुछ सेटिंग करके, और देखिए सारा कुछ सेटिंग करके केजरीवाल जी ने और भ्रष्टाचार करके जिस तरह से ये आबकारी नीति बनाई, कहने के लिए तो वो चुनाव से पहले बड़ा अपने आप को पाक साफ कहते थे, और उन्होंने जो घोटाला किया है और जन जन को जो एक शराबी बना दिया है, जो लोग शराब कम पिया करते थे अब गली गली में ठेके खुल गए थे। और आप एक बात बताइए, अगर वो गलत नहीं थे तो उन्होंने आबकारी नीति वापस क्यों ली, क्यों ली? वापसी लेनी नहीं चाहिए थी। और सबसे बड़ी बात है, कोई भी जनप्रतिनिधि होता है उसका दायित्व बनता है कि अगर उसके ऊपर कोई एलिगेशन है तो पहले वो अपने पद से इस्तीफा दे ताकि जांच हो सके, पाक साफ जांच हो सके। लेकिन केजरीवाल जी ने, आपने देखा होगा उनके जो शिक्षा स्वास्थ्य मंत्री थे अपने ये सत्येंद्र जैन जी, उनको जेल तक हो गई और उन्होंने उनसे जो उनके इस्तीफा तक नहीं लिया। तो अब आप बताइए कि मिली भगत है या नहीं? इन्होंने दिल्ली को पूरा का पूरा शराब नगरी बना दिया था, दिल्ली का बेड़ा गर्क कर दिया था। इतने घोटाले और इतनी बुरी हालत दिल्ली की आज तक नहीं हुई, चाहे और भी सरकारें रही हों। देखिए, हम लोग भाजपा के कार्यकर्ता हैं और हम हर जगह केजरीवाल जी का विरोध करेंगे और बहुत जल्दी आप सब लोगों के सामने आएगा कि उन्होंने बहुत बड़ा घोटाला कर रखा है।
aam aadmi party तो कह रही है कि हमारी लोकप्रियता देखकर BJP में बौखलाहट आ गई है, इसीलिए जो है BJP इस तरह के जो है अब कभी CBI पीछे लगा देती है, कभी ईडी पीछे लगा देती है।
नहीं नहीं, ऐसा कुछ नहीं है। aam aadmi party ने बहुत ही गंद फैला दिया है। पहले तो देखो शराब की नीति, एक के साथ एक फ्री, कितने घर बर्बाद हो चुके हैं, है ना। एजुकेशन में देखो, बच्चों की पढ़ाई के चक्कर में देखो, पानी फ्री, वो फ्री, हमें कुछ फ्री नहीं चाहिए। हम सब काम करने वाले हैं। BJP का कोई ऐसा नहीं है नेता जो ऐसे फ्री में चाहिए किसी को। बस में देखो कितना नुकसान, हर चीज़ में उन्होंने नुकसान कर दिया। इसलिए हमें फ्री कुछ नहीं चाहिए और ना हम लोग फ्री का हमें कुछ चाहिए। और सब बर्बाद करके रख दिया उन्होंने पूरा। सबसे ज़्यादा तो शराब की नीति में बंद करें ये एक के साथ एक फ्री। हम इसीलिए इनको चाहते हैं ये छोड़ें, इस्तीफ़ा दें मनीष जी, सारा बर्बाद करके रख दिया है। बाकी उनसे हमें कोई वो नहीं है कि हम उनके।
देखिए, पहले aam aadmi party ने एक शब्द लाया कट्टर ईमानदार, और अब aam aadmi party जो है एक चीज़ पर बार बार जोर दे रही है कि BJP विधायकों को खरीदने की कोशिश कर रही है। उसके बाद arvind kejriwal कहते हैं देश भर में 277 विधायक BJP ने खरीदे, बताइए 5500 करोड़ कहाँ से आए, 6300 करोड़ रुपया कहाँ से आए, कहाँ से दिए इतने पैसे इन विधायकों को खरीदने के लिए?
वो जो आरोप लगा रहे हैं ना 5563 करोड़ ने 800 करोड़ का, 1000 करोड़ का, उसका आरोप कुछ arvind kejriwal जी की बहुत अच्छी पॉलिसी है, दूसरे पे आप आरोप लगाओ और घर बैठ जाओ, दूसरे को टेंशन दो और घर बैठ जाओ।
है ना। तो ये अब प्रोजेंडा बहुत 8 सालों से चल रहा है, ये चलेगा नहीं। जब हम उनसे शराब की बात करते हैं, शराब नीति क्यों वापस ली, वो स्कूल की बात करने लग पड़ते हैं। जब हम स्कूल की बात करते हैं तो स्वास्थ्य की बात करने लग पड़ते हैं। दिल्ली 8 साल में पूरी बर्बाद कर दी है। जो इनसे पूछते हैं कितने स्कूल बनाए, तो ये बताते हैं 20,000 कमरे बनाए। अब मैं भी सरकारी स्कूल में पढ़ा हूँ, 20,000 कमरे अगर तुमने बनाए हैं तो नॉर्मली एक स्कूल में 25 कमरे बनते हैं। 800 स्कूल बनने चाहिए थे दिल्ली में, अगर 20,000 कमरे तुमने बनाए हैं तो कहाँ हैं तुम्हारे 800 स्कूल? सब जीरो। दूसरा, इनसे स्कूल की बात करो तो ये बोलते हैं कि हमने एक पॉलिसी निकाली थी इन्होंने, उच्च शिक्षा एवं कौशल विकास योजना। उस शिक्षा कौशल विकास योजना में 10 लाख रुपया उस बच्चे को मिलना था जो अपने जीवन में कुछ आगे करना चाहता है। 8 साल में एक बच्चे को भी लोन नहीं दिया 8 साल में, और 20 करोड़ रुपया इन्होंने प्रचार में लगा दिया। ये शिक्षा मॉडल है इनका। स्वास्थ्य मॉडल ऐसा है कि पूरी दिल्ली बंधक बनी रही 25 दिन कोरोना में। तो ये सब फर्जी वाले के फर्जी धंधे हैं। बहुत जल्दी एक एक करके सारे अंदर होंगे। ये कुछ भी लगाएं, ये अपने आप को बचाने के नए नए टोटके आजमा रहे हैं, बचेंगे नहीं।